यूट्यूब नगरवासियों, स्वागत है आपका Amazing Sir यूट्यूब चैनल पर। आज हम सीखेंगे Oxford Baby English Translation का exercise 2। तो चलो शुरू करते हैं। पहला वर्ड है धर। धा के लिए हम लोग डी एच के यूज करेंगे और रा के लिए आर का। अब यहाँ पर एक बात ध्यान देने योग्य है कि हर अक्षर में छोटे आ की मात्रा छिपी हुई होती है, तो धा के लिए डी एच और ए लिखेंगे और फिर रा के लिए आर लिखेंगे। एक बात और जाननी चाहिए कि जहां पर आपकी आवाज रुकती है, जैसे धर, इस पे रा पे आवाज रुकी है, तो रा के आगे यानी आर के आगे हम ए का प्रयोग नहीं करेंगे। इस केस में हम सिर्फ देवी देवताओं और ऐतिहासिक जो चरित्र हैं उनके नाम के ही आगे ए का प्रयोग करते हैं। अगला वर्ड है हर। हा के लिए एच और ए लगाएंगे हम लोग और रा के लिए आर, ये हो जाएगा हर। अगला वर्ड है जन। जा के लिए जे ए और रा के लिए एन, हो जाएगा जन। अगला वर्ड है गण। तो गा के लिए जी ए और अणा के लिए हम लोग लगाएंगे ना, गण। अगला वर्ड है मन। माँ के लिए एम ए और ना के लिए एन, हो जाएगा मन। अगला वर्ड है यश। तो या के लिए वाई ए और शा के लिए एस एच, हो जाएगा यश। अगला वर्ड है दस। तो दा के लिए डी ए और सा के लिए एस, दस। अगला वर्ड है दश। तो दा के लिए डी ए और शा के लिए एस एच, दश। फिर अगला वर्ड है नव। ना के लिए एन ए, वा के लिए वी या डब्ल्यू का भी यूज कर सकते हैं। अगला वर्ड है लव। तो ला के लिए एल ए और वा के लिए वी। अगला वर्ड है रथ। तो रा के लिए आर ए और था के लिए टी एच, रथ। अगला वर्ड है पथ। तो पा के लिए पी ए और था के लिए टी एच। अगला वर्ड है चल। तो चा के लिए सी एच ए और ला के लिए एल। अगला वर्ड है जल। तो जा के लिए जे ए और ला के लिए एल। अगला वर्ड है थल। तो था के लिए टी एच और ए और ला के लिए एल। अगला वर्ड है कल। तो का के लिए के ए और ला के लिए एल, कल। अगला वर्ड है शट। तो शा के लिए एस एच ए और टा के लिए टी, हो जाएगा शट। अगला वर्ड है झट। तो झा के लिए जे एच ए और टा के लिए टी, झट। फिर है नया। ना के लिए एन ए और या के लिए वाई और आ की मात्रा के लिए ए, नया। अगला वर्ड है गया। गा के लिए जी ए, या के लिए वाई और आ की मात्रा के लिए ए, हो जाएगा गया। फिर है जया। जा के लिए जे ए, या के लिए वाई और आ की मात्रा के लिए ए, हो जाएगा जया। अगला वर्ड है लता। ला के लिए एल ए, ता के लिए टी और आ की मात्रा के लिए ए, हो जाएगा लता। अगला वर्ड है खता। खा के लिए के एच और ए और ता के लिए टी और आ की मात्रा के लिए ए, हो जाएगा खता।
अगला वर्ड है रजा। रा के लिए आर ए और जा के लिए जेड और आ की मात्रा के लिए ए हो जाएगा रजा। फिर है सज़ा, तो सा के लिए एस ए, जा के लिए जेड और आ की मात्रा के लिए ए हो जाएगा सज़ा। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि उर्दू में जा और ज़ा दो अलग अलग साउंड होती हैं। जा के लिए हम जे का और ज़ा के लिए जेड का यूज़ करते हैं। इसी के लिए हम लोगों ने रज़ा और सज़ा में जे की जगह जेड का यूज़ किया है। अगला वर्ड है चना, तो चा के लिए हम लोग यूज़ करेंगे सी एच और ए, ना के लिए एन और आ की मात्रा के लिए ए हो जाएगा चना। फिर अगला वर्ड है फना। फा के लिए एफ और ए, ना के लिए एन और आ की मात्रा के लिए ए हो जाएगा फना। इस एक्सरसाइज का लास्ट वर्ड है मना, तो माँ के लिए एम और ए, ना के लिए एन और आ की मात्रा के लिए ए हो जाएगा मना। यहाँ पर ये एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। अब मिलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज में।